नमस्कार दोस्तों, बात करने वाले हैं कि how to join BSF, यानी BSF आप कैसे Join कर सकते हैं, ये इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं और पूरी जानकारी आप सभी को देने वाला हूं कि टेंथ पास कैसे अप्लाई कर सकते हैं, कैसे Join कर सकते हैं, ट्वेल्थ पास कैसे अप्लाई करेंगे, कैसे Join करेंगे और ग्रेजुएट वाले जो कैंडिडेट होंगे उनके लिए कौन सी पोस्ट रहेगी और किस तरीके से आप BSF Join कर सकते हैं। तो पूरी जानकारी आप सभी को इस वीडियो में मिलने वाली है। तो लास्ट तक आप इस वीडियो में बने रहें ताकि आप सभी को तीनों के लिए पूरी जानकारी मिल पाए कि कौन सी Qualification के साथ कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई किया जा सकता है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर एक अपडेट आप सभी को सबसे पहले मिलती रहे। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए यहाँ पे बात करते हैं कि how to join BSF। तो यहाँ पे आप सभी को बता दें कि देखिए यहाँ पे तीन लेवल की पोस्ट है आपकी, एक आपकी टेंथ पास हो गई, एक आपकी ट्वेल्थ पास हो गई और एक आपकी ट्वेल्थ ग्रेजुएट की हो गई। तो ये तीनों पोस्ट के बारे में यहाँ पे मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि कौन सी पोस्ट के लिए किस तरीके से अप्लाई किया जा सकता है। तो देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे कि टेंथ पास कैंडिडेट कौन सी पोस्ट के लिए किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, उनके लिए कौन कौन सी अपॉर्चुनिटी होती है और किस तरीके से वो अप्लाई कर पाते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं सबसे पहले अगर मैं बात करूँ टेंथ पास के लिए, तो देखिए टेंथ पास के लिए आप सभी को बता दें कि सबसे आ, जो कैटेगरी मैंने बताई है उस हिसाब से यहाँ पे जो पोस्ट होती है वो होती है आपकी जीडी यानी कांस्टेबल की टेंथ पास के लिए। इसमें आपका जीडी और ट्रेडमैन दोनों शामिल होते हैं। ट्वेल्थ पास की अगर मैं बात करूं तो आपकी एचसीएम और आपकी स्टेनो जैसी पोस्टें होती हैं। वहीं पे अगर मैं बात करूं ग्रेजुएट की, तो यहाँ पे जो आपका होता है एसआई रैंक की यहाँ पे आपकी पोस्ट होती हैं। यानी tenth pass, twelfth pass, twelfth pass और ग्रेजुएट के लिए तीन कैटेगरी हो गई। टेंथ पास जो कैंडिडेट होंगे वो यहाँ पे कांस्टेबल पोस्ट के लिए, जिसमें आपकी ट्रेडमैन और जीडी की पोस्ट होती है। और ट्वेल्थ पास जो कैंडिडेट होते हैं वो हेड कांस्टेबल की, हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल और हेड कांस्टेबल स्टेनो और इसके लिए यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। वहीं पे ग्रेजुएट जो कैंडिडेट होते हैं वो यहाँ पे एसआई के लिए यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए किस तरीके से कौन से डिपार्टमेंट के थ्रू आप जा सकते हैं और इसकी भर्ती कैसे निकलती है, वैकेंसी कैसे निकलती है, इसके बारे में यहाँ पे मैं आप सभी को बता देता हूँ। तो सबसे पहले अगर मैं बात करें कि जो आपकी जीडी की वैकेंसी के बारे में, जीडी कांस्टेबल के बारे में, जो कि टेंथ पास यहाँ पे वैकेंसी होती है, ये हर साल यानी हर बार जो वैकेंसी होती है, जैसे अगर हम बात करें 2015 में निकाली गई थी, फिर 2018 में निकाली गई, फिर अब 2021 में इनकी वैकेंसी आई है। तो इनकी जो वैकेंसी होती है वो निकाली जाती है एसएससी यानी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा ये वैकेंसी फिल की जाती है। जितनी बार ऑल ओवर इंडिया की पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं, उन सभी की जो वैकेंसी हैं कांस्टेबल पोस्ट की जो कि जीडी के लिए होती हैं, वो सभी एसएससी के द्वारा भर्ती निकाली जाती है। कंबाइंड एग्जाम कराया जाता है जिसके द्वारा ये वैकेंसी फिल की जाती हैं। आप सभी को बता दें कि 25 मार्च से इसके फॉर्म अप्लाई होंगे 2021 से। तो अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं और आपकी एज एज क्राइटेरिया की अगर मैं बात करूं, अगर आपकी एज 18 से 23 साल है, मेल एंड फीमेल दोनों के लिए ऑल ओवर इंडिया में कहीं से भी अगर आप बिलोंग करते हैं, दसवीं पास हैं, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। 2021 में इसके लिए लगभग 70 प्लस थाउजेंड यहाँ पे आपके लिए वैकेंसी निकाली जाएंगी। तो हर साल यानी जब भी, भी दो साल तीन साल में ये जो वैकेंसी आती है इसी तरीके से वैकेंसी आती है। तो उम्मीद करता हूँ कि टेंथ पास जो वैकेंसी होती है जीडी कांस्टेबल वाली, ये वाला मैटर आपका क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से भर्ती आती है। अब देखिए यहाँ पे जो इसका एग्ज़ाम होता है, यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस की अगर मैं बात करूँ कि सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पे क्या रहता है, तो सिलेक्शन प्रोसीजर के लिए यहाँ पे सबसे पहले आपको रिटन एग्ज़ाम देना पड़ता है। रिटन एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के बाद फिर आपका होता है फिजिकल, और फिजिकल क्वालिफाई करने के बाद फिर आपका करवाया जाता है मेडिकल, और मेडिकल क्वालिफाई करने के बाद आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनती है और आपको ज्वाइनिंग मिल जाती है। यानी ये तीन फेजेस आपको कंप्लीट करने होते हैं, रिटन एग्जामिनेशन, फिजिकल और मेडिकल। इसके बारे में डिटेल वीडियो चाहिए तो आपको S S C G D constable के लिए डिटेल वीडियो मिल जाएंगी कि S S C G D constable होता क्या है, जीडी कांस्टेबल होता क्या है, कैसे ज्वाइन करते हैं, पूरी डिटेल में वीडियो बनाई हुई है, तो आप हमारे चैनल पे जाके विजिट कर सकते हैं और जाके देख सकते हैं। तो ये टेंथ पास के लिए जीडी कांस्टेबल की हो गई। दूसरी जो पोस्ट होती है जीडी यानी कांस्टेबल की, कांस्टेबल लेवल की जो दूसरी पोस्ट होती है वो होती है आपकी ट्रेडमैन। ट्रेडमैन की जो वैकेंसी होती है वो डायरेक्ट डिपार्टमेंट के द्वारा यानी BSF के द्वारा ही ये भर्ती करवाई जाती है। और ये जो ट्रेडमैन की भर्ती होती है लगभग एक साल दो साल में ये जो वैकेंसी होती है वो आती रहती है। और इसका भी जो प्रोसीजर होता है सेम यही होता है। यहाँ पे जो आपकी Qualification होनी चाहिए, टेंथ पास होनी चाहिए, और जो आपका सिलेक्शन प्रोसीजर होता है बिल्कुल यही होता है। बस इसमें थोड़ा सा चेंजेस हो जाता है कि यहाँ पे आपका पहले फिजिकल करवाया जाता है, फिर रिटन एग्जाम और फिर आपका मेडिकल करवाया जाता है। तो ये प्रोसीजर आपका होता है। और एज रिलैक्सेशन की बात करूं तो उम्र में जो छूट होती है आपकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपको दी जाती है, जैसे कि ओबीसी में तीन साल की छूट दी जाती है और एससी और एसटी कैंडिडेट को पाँच साल की छूट दी जाती है। तो ये आपका जो पहला था टेंथ पास से जीडी कांस्टेबल के लिए जो पोस्ट निकलती है और ट्रेडमैन के लिए निकलती है, ये यहाँ पे क्लियर हो गया। अब इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और आगे हम बात करेंगे यहाँ पे आपकी जो हेड कांस्टेबल की जो पोस्ट होती है और स्टेनो वगैरह की जो पोस्ट होती है इसमें कैसे अप्लाई करते हैं और इसका क्या प्रोसीजर होता है। तो चलिए इसके बारे में यहाँ पे मैं आप सभी को बता देता हूँ कि इसमें किस तरीके से क्या मैटर होता है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की या स्टेनो की, तो देखिए यहाँ पे ये जो वैकेंसी होती है ये होती है ट्वेल्थ पास, और यहाँ पे जो पोस्ट आपको मिलती है वो हेड कांस्टेबल की डायरेक्ट यहाँ पे पोस्ट मिलती है।
पोस्ट दो तरीके की होती है यहाँ पे, यानी एक हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल यानी एलडीसी जैसी पोस्ट होती है जिसमें आपको टाइपिंग टेस्ट पास करना होता है, और एक आपकी होती है स्टेनो, यानी उसमें स्टेनो करवाया जाता है। दोनों में ये बेसिक डिफरेंस है कि एक में आपका स्टेनो होता है जिसमें शॉर्ट हैंड की आपको टाइपिंग करके उसका टेस्ट देना पड़ता है, और हेड कांस्टेबल में आपको टाइपिंग टेस्ट का देना पड़ता है। तो दोनों में बेसिक डिफरेंस आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पे जो आपकी Qualification होती है वो ट्वेल्थ पास होती है, ट्वेल्थ पास। और Age की अगर मैं बात करूँ तो जनरल कैटेगरी के लिए 18 से 25 साल, सेम वही ओबीसी के लिए 3 साल का छूट दी जाती है, और एससी और एसटी कैंडिडेट के लिए 5 साल की यहाँ पे छूट दी जाती है। तो इस तरीके से लगभग हर दो साल ये एक साल के बाद ये वैकेंसी यहाँ पे निकाली जाती है और इसी तरीके से भरी जाती हैं। ये जो डायरेक्ट वैकेंसी होती है इन्हें BSF ही कंडक्ट करवाया जाता है, BSF के द्वारा ही इनका एग्जाम वगैरह कंडक्ट करवाया जाता है। वो सारी प्रोसीजर जो भी होती है वो BSF के द्वारा ही कंडक्ट करवाई जाती है। इसके सिलेक्शन प्रोसेस की अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले आपका यहाँ पे जो होता है पीएसटी होता है, यानी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, जिसमें आपकी नापतोल वगैरह करवाई जाती है। उसके बाद यहाँ पे फिजिकल में रनिंग वगैरह आपकी कुछ होती नहीं है। एसएससी जीडी कांस्टेबल की अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पे फिजिकल जो होता है, फिजिकल में केवल एक ही इवेंट होता है जो कि पाँच किलोमीटर रनिंग का होता है, जो कि आपको चौबीस मिनट में कंप्लीट करना होता है। वहीं पे हेड कांस्टेबल में पीएसटी होता है, पीईटी नहीं होता है, यानी केवल आपकी नापतोल वगैरह करवाई जाती है। और उसके बाद जो होता है वो होता है रिटन एग्जामिनेशन। रिटन एग्जामिनेशन को क्लियर करने के बाद आपका नंबर आता है, आपका नंबर आता है टाइपिंग टेस्ट का, यानी टाइपिंग हो सकता है या स्टेनो हो सकता है। जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करेंगे, यानी स्टेनो के लिए आपने अप्लाई किया है तो स्टेनो होगा, टाइपिंग के लिए यानी H S C M head constable ministerial के लिए अप्लाई किया है तो टाइपिंग टेस्ट देना पड़ेगा। ये क्लियर होने के बाद आपका होता है मेडिकल, और मेडिकल होने के बाद आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट लगा दी जाती है। ये एवरी ईयर जब भी, भी वैकेंसी आती है इनकी संख्या थोड़ी कम रहती है और कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा होता है, लेकिन जो वैकेंसी है आपकी काफ़ी बढ़िया है, इसीलिए हेड कांस्टेबल के लिए काफ़ी कंपटीशन होता है। तो ये हेड कांस्टेबल की बात हो गई और यहाँ पे आपको प्रोसीजर जो है मैंने बता दिया है। अब सबसे लास्ट में बात आती है ग्रेजुएट के लिए, यानी जो एसआई की पोस्ट होती है उसके लिए। अब देखिए एसआई के लिए जो पोस्ट होती हैं एवरी ईयर जो होती हैं वो आती हैं एसएससी की तरफ, यानी ये वैकेंसी भी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से भरी जाती है और ये हर एक साल यहाँ पे एवरी ईयर ये वैकेंसी निकाली जाती है, यानी इनमें आपको गैप देखने के लिए नहीं मिलेगा, थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन एवरी ईयर आपकी ये वैकेंसी प्रत्येक वर्ष यहाँ पे वैकेंसी निकाली जाती है। अगर Age की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो Age होती है 18 से 25 साल यहाँ पे जनरल कैंडिडेट के लिए Age क्राइटेरिया रखा गया है और इसके लिए अगर आप ग्रेजुएट हैं तो ही आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ओबीसी को तीन साल और वहीं एससी और एसटी कैंडिडेट को पाँच साल की यहाँ पे छूट दी जाती है। सिलेक्शन प्रोसीजर की अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले जो आपका होता है वो होता है रिटन एग्जामिनेशन।
रिटन एग्जामिनेशन होने के बाद फिर आपका पीईटी एंड पीएसटी होता है। पीएसटी एंड पीईटी क्लियर होने के बाद फिर दोबारा से आपका जो होता है मेंस एग्जाम होता है, रिटन एग्जामिनेशन जो कि इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन का होता है। तो ये दो एग्ज़ाम यहाँ पे आपके होते हैं, यानी पहला आपका रिटन एग्जाम क्वालिफाई करना होगा, प्री जो आपका होगा, फिर पीईटी और पीएसटी क्लियर करना होगा। उसके बाद जो इसका मेंस एग्ज़ाम होगा इंग्लिश वाला, वो आपको क्लियर, मेंस एग्ज़ाम को क्लियर करने के बाद आपका होता है मेडिकल, और मेडिकल को क्वालिफाई करने के बाद आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट लगा दी जाती है। तो इस तरीके से आप BSF को ज्वाइन कर सकते हैं, यानी तीनों कैटेगरी में टेंथ पास, ट्वेल्थ पास और ग्रेजुएट की जो पोस्ट होती हैं, जीडी की हो गई, आपकी कांस्टेबल की हो गई और हेड कांस्टेबल की हो गई और एसआई की जो मेजर पोस्ट होती है, उन सभी के बारे में मैंने आप सभी को बता दिया। इसके अलावा रेडियो ऑपरेटर या ऐसी कुछ अन्य वैकेंसी भी निकाली जाती हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं उनके लिए कोई वैकेंसी के बारे में डिटेल में वीडियो बनाऊं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। बाकी का मैंने आप सभी को बता दिया कि BSF में किस तरीके से आप ज्वाइन कर सकते हैं, इनका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होता है। इसके लिए अगर आपको डिटेल वीडियो चाहिए तो मैं एक डिटेल वीडियो भी आप सभी को प्रोवाइड करा दूंगा, जैसा भी आपका रिस्पॉन्स होगा उसके अकॉर्डिंग। बाकी का उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आप सभी को जरूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इन फ्यूचर मिलने वाली हर एक अपडेट आप सभी को सबसे पहले मिलती रहे। दोस्तों फिलहाल के लिए बस इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।